देश भर में ईडी की लगातार छापेमारी जारी है और ऐसे में आम आदमी पार्टी के Sanjay Singh को गिरफ्तार कर लिया गया है और ईडी की इसी पूरे मामले में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता लगभग कई जिलों में धरना दे रहे हैं और लखनऊ समेत दिल्ली में भी लगातार सब लोगों की धरना जो है वो जारी है। इसी सब विशेष मुद्दों पर हम बातचीत करने के लिए मौजूद है भारत सरकार के केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के साथ। मंत्री जी, जो छापेमारी चल रही है इसको Samajwadi party के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh yadav ने भी तंज का कसा है और साथ ही आम आदमी पार्टी के भी लोग जो है वो भाजपा पर ही वार कर रहे हैं। आप ईडी की छापेमारी को अपने पार्टी से कैसे जोड़ रहे हैं, कैसे देख रहे हैं?
देखिए, ईडी हुआ, सीबीआई हुआ, इनकम टैक्स हुआ, ये सारे संस्थाएं पहले से काम कर रही हैं। ये भारतीय जनता पार्टी की द्वारा बनाई गई संस्थाएं नहीं हैं और देश में ये अपना काम स्वतंत्र रूप से करती रहती हैं। और अगर आप देखें छापा पड़ा है तो छापा पड़ना कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि फाइनल तो अदालत करती है। और आप अगर देखें तो ये बार बार आरोप लोग लगाते हैं, आज करीब छः महीने से ज़्यादा हो गया, आज दिल्ली के उप मुख्यमंत्री जमानत नहीं पा रहे। Sanjay Singh का भी मामला अदालत में गया था, अगर ईडी कोई पक्षपात किया होता तो उनको वहां से रिहा कर दिया जाता। आज पाँच दिन का रिमांड अदालत ने दिया ना, तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत सरासर गलत आरोप है। सारी संस्थाएं अपना नियम सम, नियम संबंधित कार्य अपना कार्य करते रहते हैं।
Akhilesh yadav ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं कि भाजपा जो है ये छापे जो पड़ रहे हैं वो भाजपा के हार की निशानी है।
अब ये तो वो क्या कहते हैं उनका विषय है। अगर हार के डर के नाते तो आज देखिए कि सारे अलग-अलग विचारधाराओं वाले कहीं ना कहीं मिल करके मोदी को हटाना चाहते हैं, क्योंकि उनको डर है कि मोदी देश का वो चौकीदार है जो किसी भी भ्रष्टाचारी को बख्शने वाले नहीं है। उस डर के नाते सारे भ्रष्टाचारी एक मंच पर आकर खड़े हो गए, जिसमें वो सफलता प्राप्त करने वाले नहीं हैं। और भारतीय जनता पार्टी पहले से ज्यादा सीट लेकर के फिर से दिल्ली में सरकार बनाएगी।
मंत्री जी, एक और सवाल आपसे। यूपी पश्चिम के एक बड़े नेता इमरान मसूद हैं जो अब फिर कांग्रेस में जा रहे हैं और जाते हुए उन्होंने कहा है कि भाजपा को हटाने के लिए देश से उन्हें कांग्रेस को मजबूत करना पड़ेगा। तो क्या मानते हैं आप कि कांग्रेस इमरान मसूद के कांग्रेस में जाने से क्या कांग्रेस मजबूत होगी और आपकी पार्टी के लिए कितना नुकसानदायक होने वाला है इमरान मसूद का कांग्रेस में जाना?
यार, दल में जब चुनाव आता है तो नेता इधर के उधर चले आते जाते रहते हैं, उससे कोई फर्क प्रभाव पड़ने वाला नहीं।
ठीक है, तो ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारत सरकार में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री व महाराजगंज के सांसद पंकज चौधरी थे, जिन्होंने साफ तौर से ईडी की छापेमारी को एक कानूनी प्रक्रिया बताया है। Bharat Samachar के लिए आशीष सोनी, महाराजगंज।